Congress भारत जोड़ने के संकल्प के साथ लगातार आगे बढ़ रही है और पार्टी को इसमें सफलता भी मिलती नजर आ रही है, जिसे देखकर पार्टी कार्यकर्ताओं का उत्साह और भी ज्यादा बढ़ता जा रहा है, जिसके चलते यात्रा लगातार आगे बढ़ रही है। तो आज कहां से शुरू हुई यात्रा और आज के दिन यात्रा में क्या है खास, देखिए रिपोर्ट। Congress की Bharat Jodo Yatra 7 सितंबर को कन्याकुमारी से शुरू हुई थी और अब इस यात्रा को शुरू हुए दो महीने से ज्यादा का समय हो चुका है। जैसे जैसे यात्रा आगे की तरफ बढ़ रही है, इसके काफिले और लोकप्रियता दोनों में इजाफा हो रहा है। इसके अलावा यात्रा के दौरान Rahul Gandhi का हर राज्य की संस्कृति के साथ जुड़ना इस यात्रा की खूबसूरती को और भी ज्यादा बढ़ा रहा है। और इसी तरह आम जनता के साथ जुड़ते जुड़ते आज यात्रा का अड़सठवां दिन शुरू हुआ। आज महाराष्ट्र के हिंगोली जिले से इसकी शुरुआत हुई और रोज की तरह आज भी इसमें भारी संख्या में लोग जुड़े। इसके साथ ही आज खास बात यह है कि आजाद भारत के पहले प्रधानमंत्री Jawaharlal Nehru का आज जन्मदिन है। ऐसे में नेहरू के 133वीं जयंती पर उनकी प्रतिष्ठित पुस्तक भारत एक खोज हिंदुस्तान की कहानी की 600 प्रतियां आज यात्रियों को वितरित की जाएंगी, जिन्हें अल्प सूचना पर एक वॉलंटियर दिल्ली से 23 घंटे ड्राइव करके लाया है। इस बात की जानकारी पार्टी सांसद जयराम रमेश ने ट्वीट कर दी है। इसके अलावा Congress ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर Bharat Jodo Yatra के सड़सठवें दिन की अनोखी तस्वीरें साझा की हैं, जिसमें एक बार फिर Rahul Gandhi का एक अलग अंदाज देखने को मिला है। राहुल की एक बार फिर ढोल बजाते हुए तस्वीर सामने आई है और इस तस्वीर के साथ Congress ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा, एक दूजे के रंग में रंग जाएं, आओ भारत को खुशहाल बनाएं। इसके अलावा इस पूरी यात्रा के दौरान Rahul Gandhi बच्चों के काफी करीब आते नजर आए हैं और बच्चों के साथ उनकी कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर छा गई हैं। और आज भी Congress ने बच्चों के साथ राहुल की एक तस्वीर साझा की, जिसके साथ लिखा गया है कि युवा कल हमारे समाज को आकार देंगे। पंडित नेहरू की जयंती पर हम असमानताओं से निपटने और अपने बच्चों को एक आशाजनक भविष्य देने का संकल्प लेते हैं। बता दें कि यात्रा इन दिनों महाराष्ट्र में है और 20 नवंबर को यात्रा मध्य प्रदेश में प्रवेश करने वाली है। dblive ki report.